राम राम, जय छत्तीसगढ़। आप सबके मोर यूट्यूब चैनल Sach Se Sakshatkar में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत हवय। आप सबला दिवाली त्योहार जिन बीत चुके हैं, अच्छा बीते हुई। गोवर्धन पूजा के आज के मैं बहुत शुभकामनाएं बधाई देवत हूँ और कल भाई दूज के भी आप लोग बधाई शुभकामनाएं देवत हूँ। आज हम जांजगीर चांपा जिला के विश्लेषण करे के प्रयास करबो। देखो ये सब आपके हसदेव बांगों के क्षेत्र है, शक्ति जिला, जांजगीर जिला, पंडित श्यामाचरण शुक्ल जी के देन है जिला पूरा छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश भगीरथ की थे, ओकर कारण है पूरा किसानी के एरिया है। यहाँ पे इंडस्ट्रियल भी एरिया है, निश्चित रूप से जोरदार चुनाव के माहौल है। पूरा तीन सीट है जिला में आपके जांजगीर चांपा, अकलतरा और पामगढ़। का स्थिति है जांजगीर चांपा में भारतीय जनता पार्टी के विधायक, आपके अकलतरा में भारतीय जनता पार्टी के विधायक और पामगढ़ में बहुजन समाज पार्टी के विधायक। यहाँ पे congress अपन खाता खोले पर बहुत ही ताकत लगा है, ताकत झोंकत है। विश्लेषण करबो जांजगीर चांपा सीट से ही। नारायण चंदेल जी विपक्ष के नेता है, कद्दावर नेता है भारतीय जनता पार्टी के, स्वाभाविक रूप से बड़ा चुनौती के सामना करे पड़ा थे। एक बेटा के ऊपर जो आरोप लगे रही से, भाई भी एक विवादित है, ऐसे वो क्षेत्र में घूमे से पता चलते। लेकिन congress काला प्रत्याशी बना है। व्यास कश्यप जी पहले भाजपा में रही से, फिर पीछे चुनाव बहुजन समाज पार्टी से लड़ी, अभी congress में शामिल हो गए। bhupesh baghel जी के बड़ा प्रिय, बड़ा नजदीकी मंडी अध्यक्ष बना दी congress में आते साथ। रवि पांडे जी congress के कद्दावर नेता, वो नाराज। मोतीलाल देवांगन जी पूर्व विधायक, वो नाराज। पिछला चुनाव नारायण चंदेल जी मोतीलाल देवांगन जी लहरारी से बहुत कम वोट से, लगभग चार हजार वोट से। यहाँ पे ये चर्चा चलती से शायद इंजीनियर रवि पांडे जी जिन कद्दावर नेता है ओला टिकट मिली, लेकिन bhupesh baghel जी के अथक प्रयास से व्यास कश्यप जी ला टिकट मिले। दोनों कुर्मी अलग अलग है, आप याद करो आप शायद नारायण चंदेल जी कनौजिया कुर्मी है कि गहवा कुर्मी मैं नहीं बता सका, और व्यास कश्यप जी मनवा कुर्मी है। और यही वाद दोनों कुर्मी में अलग अलग कुर्मी के लड़ाई जोरदार चलत है। व्यास कश्यप जी ला रवि पांडे जी मोतीलाल देवांगन जी ला साथ लेके चुनौती है, तो नारायण चंदेल जी ला अपन बेटा अपन भाई के जेन नाराजगी उस क्षेत्र में ओखर चुनौती झेलल पड़ा थे। बहुत कटाकट लड़ाई है, बहुत कटाकट लड़ाई है। देखो आप कुछ नहीं बोले जा सके, ये जांजगीर चांपा के ये लड़ाई मैं ईमानदारी से मैं कुछ नहीं बोल सका हूं, फिर भी अगर आप जानना चाहत हो तो आज की स्थिति में मोला लगते कि व्यास कश्यप जी के पल्ला यहाँ पे भारी है नारायण चंदेल जी के खिलाफ। मोला लगते परिवार ला लेके जो नाराजगी है ओखर के नुकसान नारायण चंदेल जी ला व्यक्तिगत तौर पे कहीं नुकसान न कर दे, ये मोला लगते। इंतजार करो आप, सीधा लड़ाई है, कहीं कोई दिक्कत लड़ाई पर तो बसपा भी लड़त है, सब लड़त है, जोगी congress भी लड़त है, लड़ाई ये दोनों के बीच में है, मान के चलो आप। अभी का स्थिति है अकलतरा, अकलतरा विधानसभा देखो आप, यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी के विधायक है सौरभ सिंह जी, पूर्व में बसपा से विधायक रही से, ये यूपीएससी क्लियर कर चुके हैं, इंटरव्यू तक गिस, इंटरव्यू में सेलेक्ट नहीं हो पाई, राजनीति में आगे बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी के। congress से भी एक रिश्तेदार, एक समाज राघवेंद्र सिंह जिगर पिता एमएलए शायद राकेश सिंह जी, ओकर बेटा है राघवेंद्र सिंह जी जिला अध्यक्ष congress के, वो टिकट उतरे। ऋचा जोगी जी जोगी congress, बहुजन समाज पार्टी से विनोद शर्मा, ये चारों नेता ताबड़तोड़ नेता, तगड़ा लड़ाई, जबरदस्त लड़ाई, कहना बहुत कठिन है, बहुत कठिन, बहुत कठिन है। लेकिन मोला लगता है कि कहीं त्रिकोणी में congress के प्रत्याशी पीछे ना हो जाए, लड़ाई कहीं सौरभ सिंह, ऋचा जोगी और विनोद शर्मा के बीच में कहीं ना हो जाए, मोला ये लगते। हालांकि चौथा नंबर राघवेंद्र सिंह आई मोला तो नहीं लगाए, लेकिन मोला लगता कि तीसरा और चौथा के नंबर की लड़ाई उखर हवा है। आज की स्थिति में कटाकट लड़ाई है ऋचा जोगी के साथ, विनोद शर्मा के साथ और सौरभ सिंह के साथ, जो वर्तमान में भाजपा के एमएलए। अगर दो के बीच में बोलूं तो निश्चित रूप से मैं बोलूं कि सौरभ सिंह और ऋचा जोगी के बीच में बोला। आज की स्थिति में क्षेत्र में जाए के बाद मोला लगता है कि दो के बीच में ही जोरदार फाइट है। तीसरा सीट कौन सा? पामगढ़, ये सुरक्षित सीट है। इंदु बंजारे जी बहुजन समाज पार्टी के विधायक है। एक जेठ जिन कोरोना काल में देहांत हो गए, वो बड़ा रणनीति कारक रही से वो क्षेत्र में बताते कि एक्चुअल में ओकर जेठ ही एला विधायक बने, बहुत बढ़िया प्लानिंग और रणनीति करके कोरोना काल में ओकर अकस्मात मृत्यु हो गए। मैं विनम्र श्रद्धांजलि देवत हूँ ओकर जेठ ला। आज का स्थिति है, जोरदार लड़ाई में फंसे कोई मतलब। हालांकि देखो आप अकलतरा में भी मात्र अठारह सौ वोट से सौरभ सिंह जीते रही से, आपके नारायण चंदेल भी चार हजार वोट से जीते रही से, पामगढ़ में भी इंदु बंजारे जी मात्र तीन हजार वोट से। ये एकदम कटाकट फाइट की इलाका है तीनों सीट। ये जिला में तीनों सीट में बराबर बराबर चुनाव होते, कहना बड़े कठिन है। मोर विशेषण भी गलत हो सकते, आप ला बताता हूं मैं, काबर की का नजदीकी लड़ाई ला एकदम एक्यूरेट कैलकुलेट करना बड़ा कठिन होते, लेकिन फिर भी आप लोग मैं हिम्मत करके बताता हूं कि पामगढ़ में बहुजन समाज पार्टी से इंदु बंजारे जी एमएलए और bjp बहुजन समाज पार्टी के पूर्व नेता दो दो बार के जनपद सदस्य संतोष लहरे जी लोग उतारे, जो पिछला चुनाव बहुत कम वोट से हारे, से गोरेलाल बर्मन congress छोड़ के वो कहां से चुनाव लड़ा थे आपके निर्दलीय जोगी congress से पामगढ़ से congress काला प्रत्याशी उतारे श्रीमती शेषराज हरवंश जिला 2013 में चुनाव हारे रही से चरणदास महंत जी अड़ के टिकट दिलाइस। बहुत बढ़िया नेत्री है, लोकप्रिय भी है, कहीं कोई दौरा नहीं है, इवन पूरा परिवार ताकत झोंके, लेकिन का स्थिति है। मोला यहाँ पे लगते कि लड़ाई त्रिकोणी मत हो जाए, चतुष्कोणी भी हो सकते, लेकिन मान के चलो आप लड़ाई इंदु बंजारे जी के साथ ही हो ही, जेकर भी हो, चाहे शेषराज हरवंश के साथ हो आए, चाहे संतोष लहरे जी bjp के साथ हो आए, लेकिन मोला लगते कि संतोष लहरे जी और इंदु बंजारे के बीच में फाइट है। इंतजार करो, बहुत जबरदस्त लड़ाई है। ओकर जेठ के अकस्मात मृत्यु होने के बाद इंदु बंजारे जी बेचारी रणनीति में, प्लानिंग में, मैनेजमेंट में कमजोर पड़ गए हैं। इंतजार करो रिजल्ट के। ये तीनों सीट के विश्लेषण आप लोग कैसे लगे, ये मान के चलो यहाँ पे दो सीट भाजपा के पास है, कौन कौन सा आपके जांजगीर और अकलतरा का। जांजगीर सीट bjp खो सकते, अकलतरा और पामगढ़ जीत सकते का, कुछ भी हो सकते, लेकिन एक सीट तो भाजपा जरूर जीती, एक सीट पामगढ़ अगर बसपा जीत गए तो हो सकते एक एक तीनों जीत जाए, congress खाता खोल सकते, जांजगीर के उलट फेर हो सकते। ये आप लोग विश्लेषण कैसे लगे आप जरूर बताओ। लड़ाई जोरदार है, फिर आप लोग बताता हूं मैं, यहाँ ये जिला में एक्यूरेट आकलन करना बड़ा कठिन है। याद रखो मोर बात ला, जोरदार लड़ाई है। ये आकलन, ये विश्लेषण आप लोग कैसे लगे जरूर बताओ। सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट्स करे बर झन बुलाओ। जय छत्तीसगढ़ मातारी, जय हिंद।